हेलो दोस्तों, आज का सवाल, Indian state shares boundary with China. बताइए वो कौन से ऐसे राज्य हैं जो चाइना के साथ अपना बॉर्डर शेयर करते हैं। इंडियन स्टेट का नाम आपको बताना है and you know very important question है ये। इसमें मैपिंग में खास करके जितने भी इंडिया के बॉर्डरिंग कंट्रीज़ हैं, China, Myanmar, Nepal, Bhutan, Pakistan and Afghanistan, तो यहाँ पे आपको देखना है कि जो भी बॉर्डर एरिया है, बॉर्डर एरिया के आसपास जो भी राज्य हैं, वहाँ पर जो भी पासेस हैं, जो भी ज्योग्राफिकल फीचर्स हैं, they all are very important. तो आज आप चाइना का उस लोके उस लोकेशन को देखेंगे, वहाँ पर कौन कौन से स्टेट हैं उसको देखेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं उस पर ध्यान देंगे। और आप फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। ठीक है, आज twenty first April है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हमें डिस्कस करना है, साथ में कुछ न्यूज़ होगा जो प्रीलिम्स ओरिएंटेड होगा। क्या आपको पता है कि ग्लोबलाइजेशन के बढ़ने से सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको हुआ है और किस तरीके से? क्या ये ग्लोबलाइजेशन शुरुआती दौर से ही था? हाँ, अगर हम बात करते हैं भारत को तो आपको पता होगा कि नाइनटीन नाइंटी वन में हमने इसको इंट्रोड्यूस किया, लेकिन अगर हम रेस्ट ऑफ the world की बात करें तो क्या वहाँ पर ये चीज़ें पहले से थीं? इतना जो आज फ्री ट्रेड है, इकोनॉमी इतना ओपन है, क्या ये शुरुआती दौर से था? और अगर नहीं तो कौन से ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसको इंट्रोड्यूस किया? तो एक बेहतरीन आर्टिकल है सी राजा मोहन का, इसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा कुछ other important article and prelims oriented news which we are going to see here. कल का सवाल आपसे पूछा गया था बॉर्डरिंग कंट्रीज ऑफ मालावी, बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है, आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। और इसको न्यासा लैंड कहा जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक लेक न्यासा भी है। ठीक है, मालावी के बॉर्डरिंग कंट्रीज को देख लीजिए, जाम्बिया, मोजाम्बिक और तंजानिया। ये इंपॉर्टेंट कंट्री का नाम पता होना चाहिए। लैंड लॉक्ड कंट्री है अफ्रीका की, इसलिए इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, ध्यान से आपको देखना है। मोजाम्बिक जो है वो इंडियन ओशन में अपना बॉर्डर शेयर करता है, तो ये पूरा का पूरा लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में एक बात और याद रखना है, आपसे इस तरीके से इनडायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि वार्म हार्ट ऑफ अफ्रीका किसको कहा जाता है, तो उसका आंसर मालावी ही होगा। ये वही कंट्री है जिसका nickname the warm he heart of Africa है, because of the friendliness of the people. Warm heart के लोग होते हैं, अच्छे लोग होते हैं यहाँ पर, इसलिए ये नाम दिया गया है। साथ में जो अदर कंट्रीज है, जाम्बिया, तंजानिया, मोजाम्बिक, इसका नाम आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। यहाँ पे जो लेक्स हैं वो भी पता होनी चाहिए, कौन से लेक हैं, क्या है इंपॉर्टेंस।
तो ये जानकारी कोचिंग से जुड़ी हुई है। आप लोगों को लगातार बताया गया है कि जो लोग ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ाई शुरू करना चाहते हैं, they are most welcome. Approach कर सकते हैं कॉन्टैक्ट नंबर पर eight seven five zero zero six nine four one nine. आप नहीं, आपके कोई फ्रेंड जो गांव में हैं और वो बाहर नहीं आ सकते लेकिन तैयारी शुरू करना चाहते हैं, उनको आप ज़रूर बताएं हमारे बारे में। कई सारे फीचर्स हैं जो इंडिविजुअली भी आपको दिए गए हैं, जैसे कि आंसर राइटिंग का या पर्सनल गाइडेंस का, उसके लिए आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। आज का पहला आर्टिकल फेडरलिज्म पर है या फेडरल स्ट्रक्चर पर है और spotlight of the state. State और सेंटर के बीच का रिलेशन कैसा होता है, इन दिनों कैसा है और इससे पिछले कुछ दिनों में कैसा था, उसी को डिस्कस कर रहे हैं संजय बारू सर। उनका ये आर्टिकल है, देखते हैं उन्होंने क्या कहा है। तो इन्होंने कुछ सजेशंस दिए हैं सेंटर को। इनका मानना है कि कुछ राज्य जिनका ये मानना है कि सेंटर के द्वारा काफ़ी डोमिनेट किया जाता है या फिर सेंटर की वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को नहीं निभाते हैं, तो उनको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाना चाहिए और इस तरीके के जो एलिगेशंस होते हैं उससे प्रधानमंत्री को या सेंटर को बचने की ज़रूरत होती है। और ख़ास करके ऐसे समय में जब ये कोविड नाइन्टीन क्राइसिस है, हर तरफ थ्रेट है और इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, वाटर, फूड, इलेक्ट्रिसिटी, हेल्थ, ये सारे इन सभी चीज़ों का सप्लाई एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, ऐसे में सेंटर और स्टेट का कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। पुलिस की बात करते हैं तो पुलिस सेवा सिर्फ दिल्ली ऐसी जगह है जहाँ पर कि सेंटर के हाथ में है, अदरवाइज़ बाकी के जो राज्य हैं वहाँ पर पुलिस स्टेट सब्जेक्ट है। ऐसे कई सारे सब्जेक्ट हैं जो स्टेट के अंतर्गत आते हैं, कई सारे सब्जेक्ट हैं जो सेंटर के अंतर्गत आते हैं। ऐसे में ये वो दौर है जब इकोनॉमिक क्राइसिस है, पैसे बहुत ज़्यादा उपलब्ध नहीं है, ना तो सेंटर के पास ना तो स्टेट के पास। ज़रूरत हर किसी को बहुत ज़्यादा है, माइग्रेंट लेबरर्स की प्रॉब्लम है, अदर इश्यूज़ हैं, तो ऐसे में किस तरीके का कॉपरेशन की डिमांड की जा सकती है, उसी पूरे मुद्दे पर एम्फेसिस किया गया है। जैसा कि आपको पता है कि इस समय में जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंगली कई सारे सवाल उठाए जा रहे हैं, खास करके इकोनॉमी पर, कि किस तरीके का जो सेंटर का रोल है वो हो सकता है इकोनॉमिक कंडीशन को सेटल करने के लिए स्टेट में। तो कई सारे आर्टिकल में हमने देखा है कि कई सारे सुझाव दिए गए, जैसे कि जो जीएसटी कंपनसेशन एक्ट है उसके तहत जो बकाया राशि है जीएसटी का वो स्टेट को मिलना चाहिए। उसके बाद कुछ और तरीके से, जैसे कि अभी फ़िलहाल तो जब हम फाइनेंस कमीशन का देखते हैं एलोकेशन, तो उसमें कम कर दिया गया है एक परसेंट स्टेट के शेयर को, लेकिन उसको अभी इग्नोर करने की बात कही जा रही है कई सारे आर्टिकल में, और कहा गया है कि स्टेट को ज़्यादा से ज़्यादा अलोकेशन दिए जाएं, पैसे प्रोवाइड करवाए जाएं जितना हो सकता है, क्योंकि अभी स्टेट ही है जो फ्रंट पर लड़ाई कर रहा है और ऐसे में स्टेट के पास फूड और इन सभी चीज़ों की अवेलेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। इंटर स्टेट मूवमेंट को रिवाइव किया जा सकता है। कौन से मूवमेंट को? पीपल एंड गुड्स, यानी कि सर्विस एंड गुड्स का जो मूवमेंट है उसको रिवाइव करना ज़रूरी है। इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स ट्रीटीज़ जो हैं उनको रीनिगोशिएट किया जा सकता है, जैसे कि कुछ राज्य अगर बाहर से पैसा उठाना चाहते हैं तो वो कैसे पैसे अरेंज कर सकते हैं। इस तरीके के जो अदर चैलेंजेस हैं between the centre and the state which. तो now problem क्या है? प्रॉब्लम ये है कि सेंटर और स्टेट के द्वारा जो प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की कोशिश की जा रही है इन this fiscal constraint, क्योंकि कंस्ट्रेंट तो दोनों के पास है ना, तो स्टेट के पास बहुत ज़्यादा अमाउंट है ना सेंटर के पास बहुत ज़्यादा अमाउंट है। तो ऐसे में इस स्लो डाउन को कैसे काउंटर करना है, इसमें जो भी इकोनॉमिक कंडीशन उसको कैसे बैलेंस करना है, ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है। अब अभी तक क्या था कि जो इंटरनल माइग्रेशंस होते थे या जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं उनकी प्रॉब्लम्स को ऑलमोस्ट लोग नेग्लेक्ट करते थे। लोग का मतलब है यहाँ पर जो होस्टिंग स्टेट है या जहाँ पर वो लोग काम करने जाते थे या अदर गवर्नमेंट है, वो कभी भी इनके प्रॉब्लम्स को बहुत ज़्यादा डील करने में जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उसको वो निभाते नहीं थे। ये हिस्ट्री बताता है और ये आर्टिकल में कहा गया है। लेकिन जब से ये लॉकडाउन इम्पोज हुआ है तो माइग्रेंट लेबरर्स की जो प्रॉब्लम है वो सभी के सामने आ गई है और उनको काउंटर करना, जो भी प्रॉब्लम है माइग्रेशन के, माइग्रेंट लेबरर्स के, उनको रिजॉल्व करना अभी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। तो यहाँ पे ये ये भी कह रहे हैं कि हालांकि जब प्राइम मिनिस्टर आते हैं अपने फर्स्ट टेन्योर में उन्होंने एन डी सी को, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल को ख़त्म किया, लेकिन आज एक ऐसे ही किसी फोरम की ज़रूरत पड़ रही है जो फेडरल फोरम होना चाहिए एन डी सी की तरह, जहाँ पर ऐसे इश्यूज़ को डिस्कस किया जा सके, जो माइग्रेंट लेबरर्स की प्रॉब्लम है उनके इश्यूज़ को डिस्कस किया जा सके। और इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैनेजमेंट, बैलेंस ऑफ पावर, कैसे सेंटर और स्टेट के बीच में जो पावर का बैलेंस है उसको कंटिन्यू किया जाता है, जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो किस तरीके से पूरा का पूरा नेशनल अटेंशन प्रोवाइड करती है। देखिए यहाँ पे जो पहला टर्म था, अगर हम प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर की बात करते हैं, इनका जो पहला टर्म था उन्होंने उस समय अपना पूरा जो फोकस था वो फॉरेन और इकोनॉमिक पॉलिसीज़ और वहाँ और उससे जुड़े हुए जो भी इनिशिएटिव्स थे उस पर दिया। लेकिन जो उनका सेकेंड टेन्योर था वो किस पर है, वो पूरा का पूरा उनका जो अटेंशन है वो पॉलिटिकल चीज़ों पर है, पर्सनल हेल्थ पर है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने पर है। तो इसका एग्जाम्पल आपको पता है, सिटीजनशिप एक्ट हो गया, उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर हो गया। तो इस तरीके से जो इनका सेकेंड टेन्योर है इसमें इन्होंने काफ़ी चैलेंजेस इश्यूज़ को रेज़ किया है। और अब ये जो कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन है, अब जो इकोनॉमिक क्राइसिस है, इसमें ये बहुत ज़रूरी है कि सेंटर और स्टेट का पार्टिसिपेशन एक दूसरे के साथ हो।
और इसमें जो इनका फोकस हो वो प्रॉपर तरीके से डोमेस्टिक पॉलिसीज एंड अफेयर्स पर होना चाहिए। Now era of coalition जब हम बात करते हैं, आप नाइनटीन एटी नाइन से टू थाउजेंड फोर्टीन का टेन्योर देखिए तो उस समय में क्या था कि सेंटर और स्टेट का जो रिलेशन था वो एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन पर था और यूं कहें कि डिपेंडेंट था। चीफ मिनिस्टर्स और जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो एक दूसरे को कोऑपरेट करते थे किसी भी नेशनल इनिशिएटिव्स के लिए, पब्लिक सर्विसेज की डिलीवरी के लिए। लेकिन आफ्टर टू थाउजेंड फोर्टीन क्या होता है, एक सिंगल पार्टी गवर्नमेंट इमर्ज होती है। ऑब्वियसली आप देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा मेजॉरिटी में सरकार चुन करके आती है, तो ऐसे में जो गवर्नेंस है वो सेंट्रलाइज्ड होता चला जाता है, एक सिंगल पर्सनालिटी डोमिनेंट पार्टी होती चली जाती है और ऐसे में कोऑपरेटिव कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को इंश्योर करना अपने आप में एक चैलेंज हो जाता है। तो यहाँ पर इनको फिर से मौका मिला है। ये बताते हैं कि जिस तरीके से जवाहरलाल नेहरू फिर इंदिरा गांधी का टेन्योर था, यानी कि नाइनटीन फिफ्टी से लेकर के नाइनटीन सेवेंटीज़ का दौर था, जिस तरीके से उस समय एक पावरफुल पी एम हुआ करते थे and working with the powerful C Ms, तो वैसे ही आज के समय में भी अब इस कोविड नाइन्टीन क्राइसिस ने एक मौका दिया है सेंट्रल गवर्नमेंट को as well state government को कि आपस में वो कोऑर्डिनेट करें, आपस में आकर के काम करें। और आप देख रहे हैं कि फाइनली जो गवर्नमेंट है वो साथ आ रही है, चाहे वो प्रधानमंत्री का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो चीफ मिनिस्टर्स के साथ या फिर सभी का एक मत से लॉकडाउन को स्वीकार करना, उसको इंश्योर करने के लिए काम करना और डेवलपमेंट रोल को रीअसेस करना, तो एक तरीके से एक अपॉर्चुनिटी देता है हर राज्य को और सेंटर को भी, ताकि वो अपने पॉलिटिकल रिलेशन भी स्टेबिलिटी लेकर के आए, साथ में इकोनॉमिक ग्रोथ और सस्टेनेबल ग्रोथ पर अपना फोकस दे सके। आइए अगला आर्टिकल देखते हैं और इसमें आप ये सिलेबस यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, आप सिलेबस में ये जो पूरा टॉपिक है इसको I R से एसोसिएट करेंगे, जी एस पेपर टू में आ जाएगा ये। और I R किस तरीके से ग्लोबलाइजेशन ने पूरे वर्ल्ड की पॉलिटी को चेंज किया है और अब जो वर्ल्ड है वो किस तरफ आगे बढ़ रहा है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो बात करते हैं थोड़ा सा बैकग्राउंड में जा करके, ये कुछ एक एग्जाम्पल देते हैं कि अलग अलग देश यानी कि जो मेजर इकोनॉमीज़ हुआ करते थे, ये हम नाइनटीन नाइन्टीज़ की बात कर रहे हैं, उस समय जो मेजर इकोनॉमीज़ हुआ करते थे उन्होंने अपने यहाँ पर चीज़ों को चेंज किया, एक ग्लोबल ट्रांसफॉर्मेशन लेकर के आए और पिछले चार दशक से उन्होंने बदलाव की कोशिश की। इसमें एक एग्जाम्पल आता है चाइना के बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी डैंग जियाओपिंग का, जिन्होंने कि चाइना में इकोनॉमिक रिफॉर्म को एक्सेस किया। अभी हम देखेंगे कैसे उन्होंने चाइना में क्या क्या किया जैसे कि वहाँ पर इकोनॉमिक रिफॉर्म आता है और आज चाइना की स्थिति आप जानते हैं पूरे विश्व में क्या है।
तो इस तरीके की कई सारी पर्सनालिटीज़ हुई अलग अलग जगह पर, यू एस में, ब्रिटेन में और यूरोप में, इंक्लूडिंग चाइना, रशिया, कि उन्होंने ये जो आज इकोनॉमी आप देखते हैं या आज जो ग्लोबलाइजेशन है उसको एक चरम पर ले जाने में अपना रोल प्ले किया। इसमें कुछ और भी नाम आता है, जैसे कि जब हम बात करते हैं यू एस की तो रीगन रीगनॉमिक्स या फिर जो इनका एक रिवॉल्यूशन कहा जाता है रीगन रिवॉल्यूशन, इनको काफ़ी हद तक स्वीकार किया यू एस के the then जो प्रेसिडेंट थे क्लिंटन साहब, उन्होंने, और उन्होंने वहाँ पर डेमोक्रेटिक डीरेगुलेशन किया, डोमेस्टिक डीरेगुलेशन किया और फ्री ट्रेड को इम्पोज किया। इस तरीके से वहाँ पर यानी कि यू एस में जब इन चीज़ों को स्वीकार किया गया, इकोनॉमी की स्थिति को बदला गया, ओपन इकोनॉमी किया गया, तो इससे अदर जो डेवलपिंग कंट्रीज थी उनका बहुत फ़ायदा हुआ, इंक्लूडिंग चाइना एंड इंडिया। और सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको हुआ? आंसर आपको पता है, वो है चाइना। उस तरीके से ब्रिटेन में भी बहुत बड़ा बदलाव हुआ, वहाँ पर जो नई न्यू लेबर क्लास का इमरजेंस होता है और नई पॉलिसीज़ को इंश्योर किया जाता है, सोवियत यूनियन को ख़त्म करके, और वहाँ की जो रशिया की जो इकोनॉमी होती है उसको भी ओपन किया जाता है, वहाँ पे भी लोग अदर वर्ल्ड के साथ ज्वाइन करते हैं। वहाँ जो यूरोपियन इंटीग्रेशन था उसको कैसे डेवलप करना है, उसको कैसे मजबूत बनाना है, उसमें जो पॉलिटिकल लीडर्स थे वो पार्टिसिपेट करते हैं। और अल्टीमेटली जब हम बात चाइना की करते हैं तो वहाँ पर कैसे जो लेफ्टिज़्म था उससे राइटिज़्म की तरफ लाने के लिए वहाँ की पॉलिटिकल जो लीडर्स हुआ करते थे उस वक्त, जो कम्युनिस्ट पार्टीज थी, उनको कन्विंस किया गया। और उस समय ये कहा गया कि हमारी जो इकोनॉमी होगी, यानी हम चाइना की बात करें, चाइना की जो इकोनॉमी का कैरेक्टरिस्टिक होगा वो बाकी जगह से अलग होगा। मतलब वो सोशलिज्म को भी रखना चाहते थे, वो कैपिटलिज्म को भी अपनाना चाहते थे, तो उन्होंने इसको एक अलग रूप दिया, उसका नाम था रेड कैपिटलिज्म, जिसको कि कैपिटलिज्म विद चाइनीज कैरेक्टरिस्टिक्स आप बोल सकते हैं। तो वहाँ की जो इकोनॉमी है वो कैपिटलिस्ट कैरेक्टर की है, लेकिन वहाँ की जो पॉलिटी है या पॉलिसी है, पॉलिटिकल टेन्योर है, वो बिल्कुल अलग है। तो इस तरीके से उन्होंने अपने यहाँ पर एक अलग कॉन्सेप्ट को इमर्ज किया और इस तरीके से पूरे जो अगर आप ग्लोबल वर्ल्ड की बात करते हैं तो उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा चाइना ने ही उठाया। जो वेस्टर्न इकोनॉमी थी उसके ऊपर होने का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिला वो चाइना को मिला। अब मुद्दा क्या है? मुद्दा ये है कि एक तो जब हम दो हज़ार सोलह से ही बात करें या फिर पिछले कुछ सालों से बात करें, पाँच छः सात सालों की अगर हम बात करें, तो अदर इकोनॉमीज़ जिसमें कि उस समय की जो या अभी की भी आप बोल सकते हैं मेजर इकोनॉमीज़ में यू के, यू एस, इन सभी को अब ऐसा लगने लगा कि इनका फ़ायदा दूसरी कंट्रीज़ ज़्यादा उठा रहे हैं और इनका नुकसान ज़्यादा हो रहा है। तो इन्होंने अपने आप को अलग करना शुरू किया। इसका एक एग्जाम्पल ब्रेग्जिट आप ले सकते हैं कि यूरोपियन यूनियन से अपने आप को अलग करना, और उसमें अब सफल भी हुए। यू एस में जब से डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बन करके आए तो उनका एजेंडा ही यही था कि अपने यहाँ के लोगों को जॉब देना, अमेरिका फर्स्ट जो नीति है उसको इंश्योर करना। और इन्होंने बहुत ही क्लियर कट लोगों को बताने की कोशिश की कि चाइना इस ग्लोबलाइजेशन का सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाता है और वो अब ऐसा नहीं होने देंगे। अल्टीमेटली जब कोरोना वायरस क्राइसिस आता है तो इसने इस बात पर बहुत ज़्यादा एम्फेसिस किया कि जो ग्लोबलाइजेशन है उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा चाइना को मिला है, और ये बात साबित होती है इस पूरे क्राइसिस से। जब आप देख रहे हैं कि हर चीज़ के लिए, छोटी से लेकर के बड़ी चीज़ के लिए, आज जो वर्ल्ड है उसमें मोस्ट ऑफ the चीज़ पर चाइना के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये इस बात को काफ़ी हद तक रीइंफोर्स करता है कि किस तरीके से चाइना ने इन पूरे ग्लोबलाइजेशन का एडवांटेज लिया है। अब लोग डी ग्लोबलाइजेशन की तरफ जाना चाह रहे हैं, मतलब ये बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट कॉन्सेप्ट है ग्लोबलाइजेशन का। ठीक है, तो आप देखिए कि अभी का जो पूरा कोरोना वायरस क्राइसिस है उसमें एक एंगल चाइना है, वो इसलिए नहीं कि ये वायरस वुहान से इमर्ज होता है, वो सिर्फ इसलिए कि चाइना की जो इकोनॉमिक पॉलिसी और पॉलिटिकल पॉलिसी है वो किस तरीके की है। आर्टिकल का मानना है कि ऐसा इसलिए हुआ because China में जो अभी वहाँ पर इकोनॉमिक पॉलिसी अपनाई गई है वो डैंग की पॉलिसी के विपरीत है। जबकि डैंग की पॉलिसी क्या हुआ करती थी कि आप ओपन इकोनॉमी रखिए लेकिन लो इंटरनेशनल प्रोफाइल होना चाहिए। लेकिन अभी चाइना में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चाइना पूरे वर्ल्ड को डोमिनेट करना चाहता है और ये जो उनका ये आ, कह सकते हैं इंटेंशन, वो इस कोरोना वायरस क्राइसिस की वजह से सबके सामने आता हुआ दिख रहा है और अब लोग ग्लोबलाइजेशन से डी ग्लोबलाइजेशन की तरफ जाना चाह रहे हैं। आज प्रीलिम्स ओरिएंटेड न्यूज़ में देखते हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज़ है National List of Intangible Culture Heritage I C H. आपसे पूछा जा सकता है कि ये क्या है, किसने लॉन्च किया है, इसके बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स तो याद रखिएगा। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा लॉन्च किया गया ये प्रोग्राम है called National List of Intangible Culture Heritage of India. तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का एक विजन है विजन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि विजन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर क्या है, किस चीज़ से संबंधित है, तो कल्चर से एसोसिएटेड है, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का प्रोग्राम है। इसी में जितने भी इंटेंजिबल लिस्ट बनाए गए हैं उसके बारे में या फिर और भी जो रिसर्च है कि क्या इंपॉर्टेंस है, क्या चीज़ें हैं इंडिया में जो इम्पोर्टेंट हैं, उसको इसमें शामिल किया जाता है। और आपको बता दें कि टोटल हंड्रेड एलिमेंट हैं यूनेस्को के अंतर्गत जो इंटेंजिबल लिस्ट में शामिल हैं, List of Intangible Culture Heritage of Humanity. इसमें टोटल तेरह ऐसे एलिमेंट हैं जो भारत के हैं, उनका नाम आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। अभी जो हाल ही में इसमें ऐड हुआ है वो कुंभ मेला है दो हज़ार सोलह में। इसके पहले के भी आपको सारे लिस्ट जो नाम यहाँ पे देख रहे हैं आप उसको सब याद होना चाहिए। वैदिक चैंटिंग से लेकर के Ramlila, Koodiyattam, Ramman, Mudiyettu, Kalbelia, I hope आपको याद होगा, छाऊ डांस, बुद्धिस्ट चैंटिंग। इसमें आपको ये भी याद रखना है कि ये कौन से रीजन से है, क्या है, थिएटर है, ड्रामा है, डांस है, तो ये आपको सारी चीज़ें इस लिस्ट की याद होनी चाहिए। अगला न्यूज़ है जी I tag से जुड़ा हुआ, बेंगलोर का blue variety of grape. Question आपसे सीधा बन सकता है कि ब्लू वैरायटी ऑफ ग्रेप्स जो है वो कहाँ से, किस रीजन से हैं, तो स्टेट ऑफ कर्नाटका का ग्रेप्स की एक वैरायटी है जो कि बेंगलोर में ज़्यादातर मिलती है और इसको जी I tag मिला है टू थाउजेंड थर्टीन में ही, ठीक है, लेकिन अभी न्यूज़ में है तो आपको यहाँ ध्यान रखना है। इसको फॉक्स ग्रेप भी बोला जाता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Subscribe ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए पसंद आता है तो कमेंट किया कीजिए और आंसर करना बिल्कुल मत भूलिए। शुरुआत में जो आपसे आंसर पूछे गए हैं इसीलिए पूछे गए हैं ताकि आप मैपिंग में जा कर के उस चीज़ को एक बार देखें, रिवाइज करें और फिर आप उसका आंसर करें। Thank you so much, keep studying.